क्राइम रिपोर्टर जमशेटपुर लोहनगरी और इस लोहनगरी की नीद तूटी लोहे की गोली से एक शक्स जिसका अपराध से नाता था वो खुद एक अपराधी की गोली का शिकार बना महज बारा सिकंड में जिंदगी पर फुल स्टॉप लग गया खौफनात मर्डर लाइफ फिल्मि स्टाइल में शूट आउट वारह सेकेंड और खेल खत्र टीवी स्क्रीन को ध्यान से देखिए एक तो पी चार पांच छे साथ आट नो तस ग्यारह बारह और फायर खेल खत्र एक बार फिर देखिए किस तरब बारह सेकेंड में इंसानी जिंदगी खत्म होगी देखिए पीछे से ये शक्स जेब में हाथ रखकर चला आ रहा है इसे देख कर किसी को नहीं लग रहा होगा कि अगले कुछ सेकेंड में ये कुछ ऐसा कर जाएगा क्योंकि ये ना तो किसी काड़ी से आता दिख रहा है और ना ही किसी बाइक से आराम से पैदल चलता हुआ रहा है जैसे इसे किसी बात की फिक्र ही न हो अब आगे की तस्वीर देखी पीछे से गोली लगने के बाद कैसे स्कूटी सवार एक ही छटके में वही गिर गया तुकि गोली उसके सिर में बारी गई है इसलिए वो तुरंती अचेत हो गई गोली चलाने वाले की हिम्मत तो देखी है एक तो वो पैदलास है फिर बेखौफ होकर पाइक सवार के सिर में गोली मारता है और कुछ सेकंड तक भागने की भी कोशिश नहीं करता है गोली की आवाद सुनने के बाद एक और व्यक्ति जब वहां आता है और उसे पकड़ने की कोशिश करता है तो अपराधी भागने लगता है और भागते हुए फायरिंग भी करता है बताये जाता है कि जिस शक्स को गोली मारी गई वो जुगसलाई के सफी गंज मुहले के रायने वाले निरंजन सिंग घटना से पहले निरंजन जैसे ही नागर मौल मौल के पास अपनी स्कूटी से पहुचे वैसे ही पहले से घात लगाया पराधी ने पीछे से आकर उनके सिर में कोली मारी आनन फानन में उसे MGM अस्पताल दे जाएगे जहां डॉक्टर ने निरंजन सिंग को मृत गोशित कर दिया पता दें कि मृतक भी आप राधिक चरित्र का था पंकज दूबे के साथ अपहरण के एक मामले में सराई केला जेल में सजा भी काट चुका इसलिए हो सकता है कि ये घटना किसी गैंड वार का नतीजा सिल्हाज घटना की जानकारी पातर सिटी एसपी और साक्चित हनेदार घटना सल पर पहुंचे और जाच में जुट गए अब पुले CCTV फुटेज के आधार पर अपराधियों की पहचान में जुटी है और साथ ही प्रितक के पास मिले मुबाइल फूर की कॉल डिटेल खंगालने में भी लग गई है कियूश मिश्रा, सी मीडिया, चंक्शेथपूर जमुई में भी जुर्म की काली दुनिया की वारदात सामने आई बाइक सवार हथियार बंद बदमाशों ने दिन दहाड़े असलहों के दम पर बैंक लूट की वारदात को अंजाम दिया बिहार में बेखौफ बदमाश सरेयाम बैंक में लूट कटगरे में कानून व्यवस्था कब पस्त होंगे अपराधियों के होसले तस्वीरे वारदात की गंभीरता बया करने के लिए काफी जहां भी आपकी नजर जाएगी हर सामान बिखरा हुआ दिखे स्टेशनरी से लेकर कंप्यूटर तर सब कुछ जमीन पर पड़ा है तस्वीरे हैं जमूई के चकाई थान शेत्र के सरौन गाउं की जहां बाइक से आए करीब आधा दरजन बदमाशों ने ग्रामीन बैंक में लूट की वारदात को अंजाम दिया बताये जा रहा है कि लूटेरे दो बाइक पर सवार होकर आये थे और बैंक में घुसते ही बैंक के मेंगेट में अंदर से ताला लगा दिया ताकि कोई भी बैंक करमी बाहर जाकर कुलिस या फिर किसी स्थानिय को बिजबात की खबर न दे सके इसके बाद अपरादियों ने असलहों के दम पर बैंक करमीयों को बंधब बनाया और लूट पाट को अंजाम दिया किसी के साथ मार पिठों के है लब पर जा रहा है कि बैंक से करीब चार लाक रुपए लूटे गए लूटे गए पैसों में बैंक के लौकर में रखे पैसों के साथ-साथ लूट के वक्त बैंक में पैसे जमा कराने आए एक कस्टमर के पैसे भी शामिल है चश्मदीदों के अनुसार पैसे जमा कराने आए व्यक्ति से 44,000 रुपए भी लूट लिए गए कस्टमर जमा करने आए थे और 4,000 और 3,000 तो रुपए भी ले गए खास बात ये है कि बैंक में लगे CCTV फुटेज की हाट डिस्क भी लूटेरे वारतात के बाद अपने साथ ले गए लूट की घटना हो जाने के बाद भी बैंक मैनेजर के द्वारा साइरन नहीं बजाने की वज़ह से ये लोगों को भी घटना की जानता रही है काफी देर बाद पता चरिए मिलाल पुलिस मामले की जाच कर रही है मनीश कुमार जी मीडिया जमुई बिहार हो या जारखंड कहीं भी कानून पर अब लोगों को विश्वास नहीं रह गया तभी तो पहले बिहार के नालंदा में और फिर जारखंड के धनबाद में भीड तंत्र का इंसाफ सामने आया लोग तंत्र में भीड तंत्र का इंसाफ कानून के रखवालों के सामने उड़ी कानून की धज्जियां हम आगे बढ़ें उससे पहले आपको पुलिसिया तयारी की तस्वीरें दिखाते हैं इन तस्वीरों को देखकर आसानी से समझा जा सकता है कि जारखंड पुलिस हर समय कितनी तक्वर है आपकी सुरक्षा में और कितनी तयार है अब राधियों को दबूचने के लिए और अब आपको पूरा मामला तफसील से समझाते हैं तस्वीरें हैं धनबाद के सदर्थानक शेत्र की जहां दो बच्चे मोबाईल चोरी करते भीड के हथे क्या चड़े लोग बहती गंगा में हाथ तुने लगे पुलिस की लापरवाही आई सामने अपराधियों को पकड़ने के लिए कितनी मुस्टैद जार्खंड की पुलिस अचकड़ी नहीं ये है गमचे वाली पुलिस हद तो ये कि पुलिस के जवान भी नाबालिक आरोपियों को गमचे के सहारे बांस कर पैदल ठाने ठक ले गए दरसल धनबाज सदर फानक शिर्द के जेसी मलिक रोड स्चिते का आवास से इन दोनों को मुबाई चोरी करते घरवालों ने दोड़ा कर पकड़ और उनकी पिटाई शुरू कर थानिये लोगों की सूचना पर टाइगर पुलिस के जवान वहाँ पहुँचे और दोनों बच्चों को चाने तक खीटते हुए लेगा खानून हाथ में लेने और अपराजियों की पिटाई या उन्हें पीट-पीट कर जान लेने के कई मामले पहले भी सामने आते रहें लेकिन लगातार सामने आ रही ऐसी तस्वीरें ये बताने के लिए काफी कि न तो अपराजियों में पुलिस का खौफ रह गया है और नहीं शायद जनता में कानून का नितेश मिश्रा, जी मीडिया, धन्बाद वहशाली में भी एक नाबालिग को भीड की हैवानियत का सामना करना पड़ा बेबस नाबालिग पिड़ता रहा और लोग तमाशबीन बने रहे हैरानी की बात ये रही कि तमाशबीनों के मजमे में पुलिस वाले भी हाथ पर हाथ धरे खड़े थे बिहार में भीड का बरबर इंसाफ नाबालिग आरोपी की सरयाम पिटाई भीड के इंसाफ का शिकारिक बच्चा लगातार पिटता रहा लातों से घूसों से भीड बेरहम बनी रही और लोग तमाशबीन जो भी उस भीड में शामिल हुआ बच्चे पर अपना दम आजमाता दिखा कुछ लोग पीट रहे थे तो कुछ लोग पीटने के साथ नसीहत भी दे रहे थे मामला है हाजिपुर के नगर थानक शेत्व के सुभाश नगर इलाखे का भीड की हैवानियत जारी थी मौके पर पुलिस के जवान भी थे लेकिन वो मजमे में शामिल होकर तमाशबीन बने रहे दरसल इस बच्चे पर आरूप है कि वो अपने कुछ दोस्तों के साथ बाइक चोरी करने के मकसद से मौके पर आया था स्थानिये दुकांदारों की माने तो वो मास्टर की के जरिये वारदात को अंजाम देने की फिराक में था लेकिन लोगों की नजर में आ गया फिर क्या था भीड को मौका मिल गया किसी ने भी पुलिस को सूचना देने की जरूरत नहीं समझी और खुद ही कचेहरी लगा कर इंसाफ शुरू कर दिया बच्चे को तकरीबन घंटे भर घुमा घुमा कर पीटा गया जैसा कि तस्वीरों में आप देख रहे हैं कि मौके पर पुलिस वाले भी हैं लेकिन लोगों ने कानून की इजज़त करनी तो दूर और उस पुलिस वाले को धक्का देकर साइड करने की कोशिश कर अब सवाल ये कि अगर ये बच्चा बाइक चोरी की कोशिश कर भी रहा था तो इस देश में एक कानून विवस्था काम करती है आप उसे पुलिस के हवाले कर सकते थे लेकिन सरयाम यहां कानून तोड़ा दे रहा विकासानन दी मीडिया हाजिप मध्यप्रदेश में शिवराज सरकार कानून का राज होने के बड़े-बड़े दावे करती है लेकिन शिवराज में सरयाम कानून तोड़ा जा रहा है मध्यप्रदेश के गौलियर में एक बढ़्दे कारिक्रम में अधाधुद फाइरिंग हूई हवाई फाइरिंग हो रही थी खैरानी की बात यह है कि करीब आदे घंटे तक लोगता बड़तोर हवाई फाइरिंग करते रहे लेकिन उन्हें रोखने की हिम्मत शिवराज की खाकी नहीं दोता पाई गोलियों की आवाज से पूरे इलाके में हड़कम पुमच दिया लेकिन शिवराज की पुरिस के कानों तक कार्पी की आवाज नहीं कौना अब सवाल यह उठता है कि अगर फाइरिंग में किसी की जान चली जाती तो जवाब कौन देता है मामला गवालियर शहर के पिंटो पार्क इलाके का है जहां एक वर्द्दे कारिक्षम में खुलेया अंशादोर गोलिया चलाई जा जाती इस मामले का वीडियो जब सोशल मीडिया पर वाइरल हुआ तो पुलिस में एक आरोपी को गिरफतार कर उससे हथियार जब्द कर लिया है लेकिन मामले के अन्यारोपी अभी पुलिस की गिरफत से बाहर इस मामले में पुलिस भी कोलमोल जवाब दे रही है पुलिस के अधिकारियों को अभी तक ये नहीं पता कि वाइरिंग किस जगह पर देए पश्चिम चंपारण में कातिल अंधविश्वास का मामला सामने आया है चौतरवा इलाखे में एक बुज़र्ग महिला की उसके घर में घुसकर गला घूट कर हत्या कर दी गई और उस पर आरूप लगाया गया डायन होने का डायन के डंक ने लिए एक और जान अंधविश्वास के नाम पर बुज़र्ग महिला का कत्य दिल तहला देने वाली ये वारदात है पश्चिम चंपारण की मामला है चौतरवा थनक शेत्र के घर घटवागा जहां उस वख संसनी पहल गई जब एक व्रिद महिला का शव उसके ही घर से मिला बताया जा रहा है कि गाउं के ही कुछ दबंगों ने डायन होने के आरोप में बुज़र्ग महिला की गला दबा कर हत्या कर दिये बताया जा रहा है कि घटना से एक दिन पहले ब्रिजेश सह की 70 वर्षिय मा का अपने पड़ोसी पटीदारों से मामूली बात पर विवाद हो गया था अगली सुभा आनंदी सहा उसकी पत्नी और गुड़ू सहा अचानक ब्रिजेश के घर में जबरंग घुसाए और उनकी बुढ़ी मापर डायन होने का आरोप लगाया और फिर गाली गलोज करते हुए मारपीट करने लगे आरोप है कि इसी दौरान इन लोगों ने गमचे से बुज़ूर महिला का गला घूट दिया घटना की सूशना मिलने के करीब 6 घंटे के बाद मौके पर पहुँची पुलिस और मिर्त महिला के बेटे के दिये बयान पर दो आरोपियों को गिरफ्तार भी कर लिया गया है प्रिकात की जिम्मेदारी बगहा एस्पी ने स्टी पियो संजीव कुमार को सौपी है और पुलिस आगे की जाच के लिए पोस्ट मौटम रिपोर्ट का इंतजार कर रही है इमरान अजीज, जी मीडिया, बगहा भुचपूर के नीमा प्राचमिक विद्याले के प्रिंसिपल पर छात्राओं ने गंभीर आरोप लगाए है छात्राओं की शिकायत के बाद परिजनों ने प्रिंसिपल को बंधग बना लिया, हंगामा किया फिलहाल पुलिस आरोपी शिक्षक को हिरासत में लेकर मामले की जाच कर रही है स्कूल में गंदी बात प्रिंसिपल पर आरोप बंध कमरे में मोह छुपा कर बैठा ये शक्स न चोर है न बदमाश है ये है भोजपुर जिले के नीमा प्रात्मिक विद्याले के प्रिंसिपल इन पर स्कूल की छात्राओं ने छिड़खानी का आरोप लगाया है छात्राओं का आरोप है कि गुरु जी उनसे गंदी बात करते है शात्राओं ने जब प्रिंसिपल की शिकायत परिजनों से की तो परिजनों ने उहें स्कूल में बंद कर दिया और पुलिस को सूचना दिया पुलिस आरोपी प्रिंसिपल को हिरासत में लेकर पूछताच कर रही इधर प्रिंसिपल साहब खुद को बेकसूर बता रहे हैं और ऐसी किसी भी बात से साफ इंकार कर रहे है। विद्या के मंद्य यानि विद्याले में शिक्षा और संसकार की बात होती है। इसके अलावा कोई दूसरी बात करता है तो वो खलत है। मनीश कुमार, दी मीडिया, आर्ट। धनबाद में एक फर्जी डीएसपी के साथ एक कॉंस्टिबल को गिराफतार किया गया है दोनों बोकारों के रहने वाले हैं। जो कोईले की तसकरी करने वालों से जबरन शातिराना अंदाज में वसूली कर रहे थे। अब मुह चिपा रहे हैं। जिर जुका रहे हैं। ऐसे भोले बन रहे हैं कि पूछिये मत। लेकिन इनकी मोहिनी सूरत पर मत जाएगे। इनकी फरेदी नियत सुनेंगे तो हैरान रह जाएगे। ये जनाब हैं पंकज कुमार सिंग पहचान फरजी डीएस्पी और ये हैं चंदन कुमार सिंग इनकी पहचान फरजी कॉंस्टिबल वोकारों के रहने वाले ये दूनों शाते राप के अंधेरे का फायदा उठा कर साइकल से कोईले की तसकरी करने वालों पर भौस जमाते और मनमानी वसूली करते पुलिस की नकल उपर से नियक खरा अपनी गाडी में तसकरों को डराने के लिए इन्होंने पुलिस लिखवा रखा चोरों को डराने के लिए चाहिए क्या ओ नाम ही काफी था फिर इनकी कैफियत पूछने की हिमाकत कौन कर नितेश मिश्रा जी मीडिया धन्बा प्रतिमंधित उग्रवादी संगठन पीलफाई सुप्रीमो दिनेश गोप की करीब एक करोड से भी ज्यादा की संपत्ती पुलस ने अटैच कर ली है इसके साथ खुलेश्वर गोप की आईटी आई बस स्टैंड स्थेट संपत्ती पुलस ने कबजे मे ले ली है उग्रवादियों के खिलाब प्रशासन की बड़ी कार्रवाई है पीलफाई सुप्रीमो दिनेश गोप पर शिकंजा एक करोड से ज्यादा की संपत्ती अटैच खुटी पुलिस ने प्रतेबंधित उग्रवादि संगठन पीलफाई सुप्रेमो दिनेश गोप के खलाब अब तक की सबसे बड़ी कार्रवाई की है राजधानी के मोहराबादी मैदाने स्थेट इदल हातू और रातू च्छत्र के हेहल बिज मिना अपार्टमेंट में उसके घर को सील कर दिया साथी एक स्कॉर्पियो एक सेंट्रो कार्रस अबेते करोड की संपत्ती जब्त की गई जो घर था उसको भी UAPA Act के अंतरगत खूटी पुरिस के द्वारा सील कर लिया गया है इसके साथ ही एक स्कॉर्पियो और एक सेंट्रो भी UAPA के अंतरगत जब्त किया गया है छे महीने पहले खूटी के कर्रा थानक्षद्र के सरदूला में सिजाई योजना के तहट निर्मान कारे में लगे बाहनों में आगजनी की गटना को इसने अंचाम किया था जिसमें दिनेश गोप समेत कई उगरवादियों का खिलाफ नामजद प्राथमी की दर्ज की गई थी पुलिस के मताबि बिलेफाई सुप्रेमो दिनेश गोप खूटी सिम्जेगा गुमला और चाइपासा के अलाबा कई जिलों में स्कूल भी चलाता है जिसमें खूटी के रणिया प्रकंडे सित गरई में तीन स्कूल भी शामिल है एक स्कूल को जिला प्रशासन ने सील कर दिया है बाकि स्कूलों के खिलाफ में कारवाई की जा रही है अलाकि एस पी ने इस पर अभी कुछ बोलने से इनकार किया है दिनेश गोपर दस से ज़ादा उगरवादी मामले दर्ज है बहराल प्रशासन के मताबिक उगरवादियों के रीड पर चोट जारी है इधर संगठं के हार्ड कोर सब जोनल कमांडर जीदन बुडिया समेश अनुगरवादियों की संपत्ती को बेजब्द करने का धावा किया जा रहा है खूटी से सोनू अंसारी के साथ सनी शारत जे मीटिया राच्छी सिवान में लगातार अपराजियों का मनूबल बढ़ता जा रहा है आज फिर सिवान जेल में कारेरत होंगाड के एक सिपाही की बेख़ौफ अपराजियों ने गोली मार कर हत्या कर दी घटना हुसाइन गंज थानाक शेत्र की है जब सिपाही कौशलनाथ पांडे ड्यूटी के बाद अपने घर जा रहा था तब ही मोटर साइकल से आए उससे बदमाजमन है उससे तीन गोडिया मार दी और घटना स्थल पर ही जवान की मौत हो गई धनबाद के बैंक मोर थाना पुलिस ने एक फरसी डियसपी के साथ एक कॉंस्टेबल को गिरफतार किया है अपने आपको डियसपी बताने वाले शख्स का नाम पंकज कुमार सिंग और कॉंस्टेबल का चंदन कुमार सिंग नाम है दोनों बोकारों के रहने वाले हैं बताया जा रहा है कि दोनों बीती राद सड़क पर आने जाने वाली गाड़ियों के साथ कोईले से लगे साइकिल वालों से भी अवैद बसुली कर रहे थे जब लोगों ने इसकी जानकारी पुलिस को दी तो दोनों को पकड़ लिया गया पुलिस ने उस वाहन को भी जबत कर लिया है जिस पर पुलिस का बोड लगा हुआ था यह दोनों एक जस्टर गारी लेकर एक डीएस्टी बनकर और एक कास्टेपल बनकर सरक पर गारी असिर्पास वस्वल कर रहे थे जिसकी सुचिना बैंकों थाने को गई तो हम लोगों नहीं नहीं रफ्तार किया हैं यह दोनों फर्जी पुलिस कर दिया लिहार में शराब बंदी के बाद भी शराब पीकर वारदात को अंजाम देने की घटना में कमी भी आई है सोमगार देर रात तीन अपराधियों ने नश्य में धुत होकर बाइक की लूट को अंजाम दिया था लेकिन सानी यह लोगों के सहयोग से बाइक जब्त कर ली गई लेकिन अपराधियों ने भागने के दौरान गोली बारी की इसमें एक शक्स घायल हो गया था जानकारी के बाद पुलिस ने जाल बिछा कर सभी अपराधियों को गिरफतार कर लिया है गिरफतार अपराधियों के पास से पुलिस ने तीन कट्टा और तेरह जिन्दा कार्टूस के अलावा दो मुबाईल फोन और एक बाइक जब्त की है नवादा में बाइक लूटने के दौरान अपराधियों ने अधाधुद फाइरिंग की जिसमें एक युवा घायल हो गया हाला कि जानकारी मिलने के बाद पुलिस ने अपराधियों का पीछा किया और तीनों को गिरफतार कर लिया अपराधियों के पास तीन लोड़ेड देसी कट्टा और तेरह जिन्दा कार्टूस बरामत हुए है पुलिस का गहना है कि तीनों अपराधी कई अन्य मामलों में भी आरोपी हैं परिजनों ने आशीश यादो नाम के व्यक्ति पर आरोप लगाया है उनका कहना है कि देशहरा के दौरान गुड़ू साह की हत्या हुई थी जिसका आरोप आशीश यादो पर है उसी ने एक बर फिर मारने की कोशिश की है पुलिस मौके पर पहुँच गई और मौके से बाईक और एक पिस्तॉल बरामत की है हम लोग के स्काना नहीं चाहते हैं उसके बाद हमको गोली आप घर के पास आके मार रहा था हम गोली फरी कि हम चिप गए चितने के बाद वो खला किया है वो प्रस्तोला मौके लाए लाओ गारी छोड़के वो भाग गया भागने के बाद पब्लीक हला के पब्लीक के से जुटा फरी करते हो निकल गए मौलेजवा गाँ है वहाँ पर खबर आई कि हमारा एक मटब केस का अभीप्ता सीज वो मोटर साइकल से वहाँ पर आया हुआ था तो फिर लोगों ने उसको जो खदेड़ा तो वो मोटर साइकल छोड़ करके वो भागा और लोगों ने कहा कि एक पायरिंग भी किया उसमें और मौके पर पुलिस पहुंची तो एक मोटर साइकल और एक देशी पिस्टप और एक गोली बरावर्ट ले रहा है कि यह ले रहा है आसीश का तुका चिया है कुम्याई किया है इससे पहले भी आये थे हाँ क्राइम रिपोर्टर मैं आज बस इतना ही बने रहे है यजी बिहार जारखन के साथ नमस्कार